Bobby Deol, जो कि इन दिनों अपनी आगामी फिल्म animal को लेकर खबरों में बने हुए हैं। बॉबी इस फिल्म में मुख्य विलन का रोल निभा रहे हैं। फिल्म animal में ranbir kapoor लीड रोल में हैं, लेकिन इस फिल्म में रणबीर कम बल्कि बॉबी देओल को लेकर फैंस काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं। बॉबी देओल इस फिल्म में एक नरभक्षी के रोल में नजर आएंगे। फिल्म के टीजर में बॉबी देओल काफी इंटेंस लग रहे थे। बॉबी देओल भी अपनी इस फिल्म को लेकर काफी ज्यादा उत्साहित हैं। हालांकि बॉबी पहले इस फिल्म को लेकर घबरा भी रहे थे क्योंकि उन्हें अपनी इमेज को लेकर काफी डर था, लेकिन फिर बॉबी के भतीजे राजवीर ने उन्हें ये फिल्म करने को कहा। राजवीर देओल ने हाल ही में दिए एक इंटरव्यू में बताया है कि कैसे उन्होंने बॉबी को animal में इस प्रकार का निगेटिव रोल करने के लिए मोटिवेट किया। राजवीर ने बताया कि मुझे याद है कि उन्होंने इस फिल्म के बारे में बहुत पहले बात की थी, आश्रम करने से पहले। इसलिए लोग चिंतित रहते थे कि लोग आश्रम में उनके बारे में क्या सोचेंगे, क्योंकि उनके कैरेक्टर को उनके पर्सनल इमेज के बिल्कुल अपोजिट काम करना होगा। राजवीर ने आगे बताया कि तो मैंने बस यही कहा कि इसे करो, यह आपका काम है और मुझे लगता है कि यह आपके लिए बेहतर होगा। मैंने उनसे कहा कि आपको वही करना चाहिए जो आपका निर्देशक आपसे चाहता है, इसलिए यह मत भूलो कि आप कौन हो और बस ये करो। और मुझे याद है कि उन्होंने मेरी तरफ देखा और कहा thank you, लेकिन सारा श्रेय उन्हीं को ही जाता है। लेकिन animal के आखिरी सीन में वो इतने खतरनाक हैं, उन्हें बहुत कुछ कहने की जरूरत नहीं थी, बहुत कुछ करने की जरूरत थी। आप उन्हें देखकर ही डर जाते हैं। बता दें कि फिल्म animal को संदीप रेड्डी वांगा ने डायरेक्ट किया है। यह फिल्म 1 दिसंबर 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। यह फिल्म गैंगस्टर फैमिली ड्रामा पर आधारित है। For more videos subscribe Lehren.